नमस्कार, सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का स्वागत है poshan tracker App की एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में। आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है। जैसे कि आज हम इस वीडियो में जानेंगे poshan tracker App में growth monitoring करने का सही टाइमिंग क्या है और growth monitoring हमें कैसे करनी चाहिए कि हमारा जो growth monitoring है वो 100% सर्वर पे अपलोड हो जाए। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, poshan tracker App की growth monitoring की जो लिस्ट जारी होती है, जिसमें कि आप लोग देखते होंगे कि आपने poshan tracker App में काम तो किया, लेकिन आपका जो growth monitoring की लिस्ट है उसमें आपका परसेंटेज कम दिखाई देता है। इसका कारण क्या है, चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग जानते हैं और growth monitoring करने का सही तरीका क्या है वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो हमें growth monitoring करने के लिए सबसे पहले क्या करना है कि poshan tracker App को इस प्रकार से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आप poshan tracker App को जब भी सुबह में ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको डेली ट्रैकिंग का जो ऑप्शन है वो खुल के आ जाएगा कि आपने आज आंगनबाड़ी केंद्र खोला है या नहीं। तो सबसे पहले आपको अपने आंगनबाड़ी केंद्र की स्थिति को दर्शा देना है कि आज आपका आंगनबाड़ी केंद्र खुला है या नहीं। तो हम लोग खोले वाले पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे गतिविधि पे क्लिक करना है और कोई एक गतिविधि को सिलेक्ट करके आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करेंगे तो आपका आज का जो स्थिति है आंगनबाड़ी केंद्र की वो सर्वर पे अपलोड हो जाएगी। ठीक है, अब आइए यहाँ पे हम आते हैं होम पेज पे। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे growth monitoring करने का जो सही तरीका है उसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि growth monitoring की जो लिस्ट है यहाँ पे दिखाई देगी कि आपने इस महीने कितना growth monitoring किया है और कितना आपका यहाँ पे पेंडिंग दिखा रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे सबसे पहले समझिए कि हर महीने आपको growth monitoring कब से कब तक करनी चाहिए। तो आपको 1 से लेकर 7 तारीख के बीच में growth monitoring जितने भी बच्चे हैं उन सभी का growth monitoring कर लेनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए कि आपके poshan tracker App में यहाँ पे सौ बच्चे हैं, तो 100 बच्चों को हमें 1 से लेकर 7 तारीख के बीच में डिवाइड कर लेना है कि आज हम एक दिन में कितना growth monitoring करेंगे कि हमारा 7 दिन में जो growth monitoring है वो 100% कंप्लीट हो जाए। तो हम यहाँ पे एवरेज मान के चलते हैं, इनमें 15 बच्चों का growth monitoring अगर आप करते हैं तो आप 7 तारीख आते आते यहाँ पे जो 105 बच्चे हैं उनका growth monitoring आप लोग आसानी से कर पाएंगे। अब जैसे कि मान लीजिए आपने 1 तारीख 2 तारीख को growth monitoring कोई भी बच्चों का नहीं किया, तो आप यहाँ पे मान लीजिए आज 3 तारीख है, तो 3 तारीख से अब 7 तारीख के बीच में अगर आपको growth monitoring करनी है तो आप इसी को 105 बच्चे को डिवाइड कर लेंगे कि अब हमें चार दिन में कितने बच्चों का growth monitoring करना है कि सात तारीख आते आते आपका जो growth monitoring है वो कंप्लीट हो जाए। तो ऐसे ही आपको growth monitoring करना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे 105 बच्चे हैं तो आप मान के चलिए कि एक दिन में 20-21 बच्चों का आप करती हैं तो चार दिन में आपका जो growth monitoring है वो सात तारीख आते आते सभी बच्चों का growth monitoring कंप्लीट हो जाएगा। तो ये एक सही तरीका है। अगर इस प्रकार से अगर आप growth monitoring करते हैं तो आपका 100 परसेंट जो growth monitoring है वो सर्वर पे अपलोड हो जाएगा। और जिनका इस प्रकार से growth monitoring नहीं होता है वो आठ तारीख, दस तारीख या उसके बाद कभी भी growth monitoring करती हैं तो उनका जो परसेंटेज आता है, जो लिस्ट जारी होती है, तो उसमें उनका परसेंटेज कम दिखाई देता है। तो आप लोग जितना हो सके एक से लेकर सात तारीख के बीच में हर महीने आप लोग अपना growth monitoring ज़रूर कंप्लीट कर लें, ठीक है। तो इस तो चलिए अब हम यहाँ पे एक बच्चे का growth monitoring करके आपको दिखाते हैं कैसे करना है। तो यहाँ पे आप पेंडिंग वाले पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक लिस्ट खुल के आ जाएगी। जितने भी बच्चे आपके poshan tracker App में हैं उनका यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। अब आपको यहाँ पे बारी बारी से growth monitoring करना है। तो यहाँ पे आप मेजर वाले पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मेजर वाले पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको growth monitoring की जो पिछला रीडिंग है वो दिखाई देगा। देख सकते हैं कि पिछले महीने हमने इस बच्चे का जो growth monitoring किया है वो कितना हाइट डाला है, कितना वेट डाला है, वो सभी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं तीन अगस्त 2023 हमें इस महीने growth monitoring करनी है। तो यहाँ पे हम हाइट डालेंगे, वेट डालेंगे और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। चलिए एक बच्चे का हम यहाँ पे हाइट वेट डाल लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक बच्चे का हाइट और वेट डाल लिया है इस महीने का। तो उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे सुरक्षित करे वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सुरक्षित करे वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हुर्रे करके आ गया, यानी कि आपका यहाँ पे growth monitoring एक बच्चे का कंप्लीट हो गया है। अब फिर से आपको क्या करना है, यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर देना है। जारी रखे पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर आप यहाँ पे उसी डैशबोर्ड पे आ जाएंगे जहाँ से आपको फिर से growth monitoring करना है। पहले क्या होता था कि आप लोग बारी बारी से जो बच्चे का नाम है वहाँ पे जो थ्री डॉट दिया गया रहता है वहाँ पे क्लिक करके उस प्रकार से growth monitoring करते थे, तो वहाँ पे आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता था। लेकिन अब इस प्रकार से आप लोग देखेंगे कि एक ही लिस्ट में आप लोगों को सभी बच्चों का growth monitoring जो है कि देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आसानी से आप लोग सभी बच्चों का growth monitoring कर सकते हैं, ठीक है। बाद बाकी आप लोग poshan tracker App में जो भी काम है आप लोग कीजिए। अगर poshan tracker App से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे चैनल dk technical gya पे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों तक शेयर जरूर कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।